स्नेही तरह Congress का ध्यान हमेशा अपने एक परिवार तरफ रहा, इसलिए उसने कभी एक ही परिवार की सेवा, सब कुछ एक परिवार के लिए, और इसलिए कभी सामान्य मानवी के परिवार पर, उनकी जरूरतों पर Congress ने कभी ध्यान ही नहीं दिया। नतीजा ये हुआ कि Congress का वो परिवार आगे बढ़ता चला गया और देश पीछे छूटता चला गया। जनता की जरूरतें उसके लिए संकट बनती चली गई। ये सिलसिला तब बंद हुआ जब BJP की सरकार बनना शुरू हुई। हमने अपनी सारी ऊर्जा पुराने गड्ढों को भरने में और भविष्य को बनाने के लिए काम करने में लगाई। हमने बड़े निर्णय लिए, हर वर्ग की जरूरतों के हिसाब से नीतियां बनाई।